जेहिन दोस्तो मैं हूँ अनूप और आप सो लोग देख रहे है ग्लोबल कॉन्फलिक्ट तो दोस्तो आज के इस वीडियो में आप लोग को दुनिया के कुछ ऐसे महत्वपूर्ण और मौडन फाइटर एरक्रेप्टों के बारे में बताऊंगा जो अपने सबसे अधे combat radius के लिए पैचाना जाता है और वीडियो के पहले ही मैं आप लोग को बता दू कि यहाँ पे combat range और combat radius दोनों ही अलग-अलग होता है जहाँ पे combat range मतलब एरक्रेफ्ट के द्वारा टेक आफ करने के बाद एक सर्टन एट्मोस्पियर में एक जगा से दूसरे जगा तक जाके reserve fuel के साथ land करने को कहा जाता है और उसी distance को combat range कहा जाता है तो वही पे एरक्रेफ्ट के combat radius असल में एक एरक्रेफ्ट के हतियारों के पेलोड के साथ एक सर्टन एरिया में operation को अंजाम देने का शमता होता है और दोस्तों इस combat radius के अंदर वो एरक्रेफ्ट हतियारों के सहारे खाली operation को अंजाम नहीं देता है बलकि अपने base में एक reserve fuel के साथ वाफ Combat Aircraft 2 को उसके Combat Radius के Comferison में सामने लाया गया है जबकि इनके द्वारा जिन Aircraft 2 का Combat Radius का व्यवरन दिया गया है वो range असल में कोई वी External Drop Tank या Aerial Refueling के बिना ही है, मतलब इन Aircraft 2 का range, Aircraft के Totally Internal Fuel Capacity के Base पे है तो सब DBS Data के मुताविक, जो के सुख़ई SUV 57, 5th Generation के Fighter Aircraft है, इसके सबसोनिक रपतार में Combat Radius करिवन 2064 किलोमेटर है, जबकि Supersonic रपतार में यही Combat Radius करिव-करिव 1050 किलोमेटर के आसपास है, जबकि दूसरे तरफ यही चीज को अगर अमेरिकी 5th Generation Fighter Aircraft मतलब F-35 और F-22 के साथ देखा जाए, तो आपको पता चलेगा कि अमेरिकी निर्मित F-35 जैसे Fighter Aircraft के Supersonic रफतार पे Combat Radius 1080 किलोमेटर है, जबकि Supersonic रफतार में यही Combat Radius 760 किलोमेटर है, और F-22 के मामले में Supersonic रफतार में Combat Radius 1250 किलोमेटर और Supersonic रफतार में यही Combat Radius 760 किलोमेटर के आसपास है, इवेन दोस्तों रश्या के Sukhoi SU-57 के Combat Radius को अगर किसी भी अन्ने Ford Generation के Fighter Aircraft के साथ भी तुलना किया जाए, तब भी यह उन Aircraft के तुलना में अधिक Combat Radius वाला Aircraft है, और इसका श्रह जाता है Aircraftों में इस्तेमाल होने वाले AL-41 F-1S Engine के उपर और यह जो Data है, यह Totally हासिल किया गया है इन इंजिनों के Data के मुताविक Sukhoi SU-57 Aircraft के अगर Actual Range को देखा जाए, तो यह करीवन 4,300 किलोमेटर है, जबकि इसमें अगर auxiliary oil tank मतलब Drop Tank का इस्तेमाल किया जाता है तो यह Aircraft 5,500 किलोमेटर तक आसानी से उडान भर सकता है दूसरे तरफ, H-List का दूसरे नंबर पे जो नाम है, वो है अमेरिका के F-15 Fighter Aircraft का 1970 के दशक में बनाया गया यह Aircraft, Sukhoi SU-57 के आने से पहले, दुनिया के सबसे अधिक Combat Radius वाला Aircraft में शामिल था अमेरिका के तरफ से असल में इन Aircraft को Air superiority Fighter Aircraft के रूप में ही डेवलफ किया गया था और अभी भी, दुनिया में कई सारे देशों के द्वारा, ओरिजिनल वरिजिन के F-15 Fighter Aircraft का अभी तक इस्तेमाल किया जा रहा है जबकि Aircraft के खासियत को देखते हुए अमेरिका के द्वारा, इन Aircraft के नया संस्क्रंड का भी तैयारी किया जा रहा है रिपोर्ट के मुताविक, अमेरिकी इन F-15 Fighter Aircraft के Combat Radius करीव-करीव 1900 किलोमेटर है, मतलब दोस्तों ये अमेरिका के खुद के ही बनाया हुआ 5th generation के Fighter Aircraft मतलब F-22 और F-35 के तुलना में काफी अधिक है, दूसरे तरफ F-15 जैसे Fighter Aircraft के अगर actual range को देखा जाए, तब भी ये काफी अधिक है, रिपोर्टों के मुताविक, इन 9.9 टर्न मतलब 30,900 किलोग्राम के maximum take-off weight के साथ उडान भर सकता है, और वो भी 2,700 किलोमेटर पर आवर मतलब मार्क 2.5 के रफ़तार से ट्रावल कर सकता है, फाइटर Aircraft में 20 mm के M61 Valkon Auto Cannon का इस्तिमाल किया गया है, जो 940 round ammunition कैरी कर सकता है, जबकि इसके इलावा इसमें 11 heart points है, जिसके सहारी ये 7.3 turn मतलब 7,300 किलोग्राम के हतियार या fuel को कैरी कर सकता है, जबकि अगर देखा जाए तो F-15 fighter aircraft फिलाल कई देशक पुराना हो चुका है और इन यार क्रेप्टों में, नए जमाने के fighter aircraft के जैसे आधुनिक avionics नहीं है, लेकिन फिर वी इन aircraft को अभी तक दुनिया के one of the best fighter aircraft के रूप में देखा जाता है, जोसो इसी वज़ा से ही F-15 EX या फिर F-15 Eagle 2 का निर्मान किया जा रहा है और अमेरिका के द्वारा 2020 के मद्धे में ये भी घोशना किया गया कि aircraft के खासे अधों को देखते हुए, अमेरिकी एरफोर्स की पुराने F-15 को replace करने के लिए 144 नया F-15 aircraft को भी purchase किया जाएगा दोस्वा लिश के तीसरे नंबर पे नाम है रश्या के 4.5 जेनेडेशन के fighter aircraft मतलब सुखोई ASU-35 AS, जो कि एक multi-role fighter aircraft है और इसे रश्या के तरफ से कुछी साल पहले ही अपने बेडे में operationally शामिल किया गया है तो सुखोई-35 fighter aircraft के combat radius करीव-करी 1500 km है, जवकि इसके actual range करीव-वन 3600 km के आसपास है इन aircraft को रश्या के तरफ से एक super maneuverable fighter aircraft के रूप में design और develop किया गया है और इसका पूरा-पूरी श्रेज आता है aircraft में इस्तेमाल होने वाले thrust vectoring control वाले इंजिनों के उपर दोसो, रिपोर्टों के मुताविक इन aircraft में भी AL-41 सिरीज के ही इंजिनों का इस्तेमाल किया गया है लेकिन सुखोई SU-35 के इंजिनों से भी upgraded version के इंजिन सुखोई SU-57 में इस्तेमाल किया गया है दोसो, इवन बताया जाता है कि जो ये सुखोई 35 fighter aircraft है ये करिव-करिव 8 टन के हतियारों के payload के साथ उडान भढ़ सकता है सुखोई 35 fighter aircraft के capacity को देखते हुए इसे 5th generation के fighter aircraft के close train aircraft के रूप में देखा जाता है इवन दोस्तो, इन aircraft को सुखोई 27 और सुखोई SU-57 के दर्मियान के aircraft के रूप में भी देखा जाता है सुखोई SU-57 को हवा में उड़ने वाले एक विध्धंसक हत्यार के रूप में देखा जाता है क्योंकि ये हुए में किसी भी चीज को तभा करने का शम्ता रखता है और साथ में, हवा में एक तरफा जीत का भी शम्ता रखता है इवन खाली हवा में नहीं, बलकि हवा से जमीन में भी इसका विद्धांग सर्थ ताकत इतना अधिक है कि कोई भी देश इन एर क्रेप्टों को हवा में उड़ते हुए देखना नहीं चाहता इस लिश्ट में अगर नेक्ष्ट देखा जाए तो नाम आता है फ्रांस के डैसॉल आविएशन के द्वारा निर्मित रैफैल एर क्रेफ्ट के एक्चुल कॉमबैट रेडियस करीवन 1700 किलो मेटर मतलब 920 नौटिकल माइल्स के आसपास है जबकि दूसरे तरफ कई-कई जगाओं में ये भी दावा किया जाता है कि दो स्कैल्प मिसाइल और दो एर टू एर मिसाइल के साथ रैफैल एर क्रेफ 1850 किलो मेटर से कई अधिक है जो की 1500 किलो मेटर कॉमबैट रेडियस वाले सुखोई 35 से तो एटलिस्ट आगे है पर दोसों ये जो रेंज है ये असल में एडिशनल डॉफ टैंक के साहरे अपरेट होने वाला रेंज है बिना डॉफ टैंक के इन एर क्रेफ्टों के कॉमबै अधिक है पर एक बार जव डैसल एविएशन के द्वारा ब्राजिलियन एर फोर्स के एफेक्स टू फाइटर एरक्रेफ्ट में रैफेल एरक्रेफ्टों को प्रेजन्ट किया गया था तब ओफिशियल जानकारी के मुताविक इन एरक्रेफ्टों के मैक्सिमम मिशन रेडि के आसपास होगा जबकि ऐसे सिचुएशन में एरक्रेफ्ट छे एर-to-air मिसाइलों को करी कर सकता है और कोई वी एर-to-ground हत्यारों को करी नहीं करेगा और अगर एक्ट्रेफ्ट में कोई एर-to-ground होता है तो इसका एक्च्वेल कॉमबैट रेडियस घट के 790 नॉटिकल मतलब 1470 km के आसपास हो जाएगा जबकि exactly रैफेल एरक्रेप्ट अपने internal fuel capacity के साथ कितना km तक हत्यारों के load के साथ उड़ान भड़ सकता है इसका कोई perfect जानकारी फिलाल जानना possible नहीं हो पाया इवन डैसल एविशन के दरफ से इस तरीके के जानकारियों को काफी खुफिया रखायाता है पर अगर रैफेल एरक्रेप्ट को किसी अन्ने एरक्रेप्टों के साथ बराबरी में तुलना किया जाए खास करके एफेल एरक्रेप्ट के साथ इसका compare किया जाए तो रैफेल एरक्रेप्ट का जो internal fuel tank है ये एफेल एटिन के तुलना में करीवन 2000 लिटर कम fuel केरी कर सकता है रैफेल एरक्रेप्ट का internal fuel tank अलग-अलग variant के हिसाफ से 4400 से 4700 kg के fuel को carry कर सकता है की यही शमता F-18 Super Hornet के अलग-अलग वेरियंट के लिए 6,240 से लेके 6,660 किलोग्राम तक है इससाफ से अगर यारक्रेप्टों के combat radius को compare करने के लिए यारक्रेप्टों के ferry range को compare किया जाए तो आपको पता चलेगा कि एक F-18 Super Hornet तीन ड्रॉप टैंक जिनमें से हर एक ड्रॉप टैंक का शमता 1817 लीटर है मतलब अपना 6,600 किलोग्राम के internal fuel और 5,700 लीटर external fuel के साथ कम से कम 1800 nautical mile मतलब 3330 km तक उड़ान भर सकता है जबकि रैफेल का internal fuel capacity करीबन 2000 किलोग्राम कम है और तीन ड्रॉप टैंक के सहारे रैफेल टोटल 5,700 लीटर के fuel को लेके उड़ान भर सकता है ऐसे में रैफेल के ferry range करीव-करीव 2,000 nautical mile मतलब करीवन 3,700 km है मतलब 2000 किलोग्राम के कम fuel के वावजूद रैफेल के ferry range F.A.18 के तुलना में करीवन 400 km अधिक है मतलब obviously इसके combat radius भी internal fuel के साथ at least F.A.18 सुफाहरनेट यार्ट के बराबर या फिर उससे अधिक हो सकता है कुल मिला के explorator के तरफ से आधुनी जवाने के इनी कुछ गिने चुने fighter air captain को सबसे अधिक combat radius वाले fighter air captain के दरजे में शामिल किया गया है रेशिया इस मामले में अब अमेरिका से आगे है तो वही पे भारत को अगर देखा जाए तो रैफल air captain को खरीदने के बाद भारत भी इस race में अन्य देशों के बरावरी करने का शमता हासिल किया है तो दोस्तों ये था आज का वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तुसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को ही प्रेस कर दीजिए तकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले जय हिंद